Now let's look at के ये, क्योंकि ये डिफरेंट रिकॉर्ड्स बन रहे होंगे MRP के हर प्रोडक्ट के लिए, तो ये आपस में कैसे लिंक होंगे। आ, क्योंकि जो पेरेंट प्रोडक्ट है उसके जो ऑर्डर रिलीज वाली रो है उधर से उसके चिल्ड्रन के ग्रॉस रिक्वायरमेंट निकलेगी। लेट्स लुक एट दैट कि ये हम आ, किस तरह उसको हैंडल करेंगे। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास आ, एक प्रोडक्ट है, ये एक और प्रोडक्ट है, it is not awesome audio kit, this is some other product. उसके अंदर भी एंड प्रोडक्ट का जो हमने कोड किया हुआ है वो ए से किया हुआ है, प्रोडक्ट ए। अब प्रोडक्ट ए के अंदर हमारी असेंबली एक्स एक, एक यूनिट जाता है, सी वन कंपोनेंट जो है उसके दो यूनिट्स यूज़ होते हैं, सी टू कंपोनेंट का नंबर नहीं लिखा हुआ तो इसका मतलब है एक यूनिट यूज़ हो रहा है, और वाई असेंबली भी एक यूज़ हो रही है। नाउ इसको फर्दर अगर हम करें तो एक्स असेंबली के अंदर कंपोनेंट सी थ्री एक हो रहा है और असेंबली जेड एक हो रही है, और जेड के अंदर कंपोनेंट सी फोर एक हो रहा है और कंपोनेंट सी फाइव एक हो रहा है, ये मिलकर जेड बना रहे हैं। इसी तरह वाई के अंदर सी वन के दो यूनिट हो रहे हैं और सी टू के दो यूनिट हो रहे हैं। तो हमने सिर्फ ये देखना है कि ये हम किस तरह डिफरेंट रिकॉर्ड्स को लिंक करेंगे। तो उसके अंदर हम सिर्फ एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, और वो एग्जाम्पल देख लेते हैं फ्रॉम ये जो है ना जेड वाली, इसको हम देख लेते हैं कि इसको हमने किस तरह आपस में लिंक किया हुआ है। जेड से हमने फिर सी फोर सी फाइव को निकालना है, और जबकि एक्स से हम सी थ्री और जेड की वैल्यू निकालेंगे। तो बेसिकली इसको हम देख लेते हैं कि हम इसको किस तरह करेंगे। आ, इसके अंदर ये है कि दिस इज़ बेसिकली गिवन के जी फर्स्ट वीक में कुछ नहीं चाहिए, सेकंड में कुछ नहीं चाहिए, थर्ड में हमने ट्वेंटी एज बनाने हैं, फोर्थ में टेन एज बनाने हैं और फिफ्थ में थर्टी फाइव एज बनाने हैं। अब इधर से हमारी सारी कैलकुलेशन शुरू होगी कि असेंबली एक्स कितनी चाहिए होगी, कब चाहिए होगी, और फिर उससे जेड को हम किस तरह लिंक करेंगे। अब इसके अंदर हम अगर हम देखें तो असेंबली एक्स की जो ग्रॉस रिक्वायरमेंट है, क्योंकि वो एक यूज़ हो रहा है पर ए, हर ए प्रोड्यूस करने के लिए एक एक्स यूज़ होते हैं, तो उसके अंदर ग्रॉस रिक्वायरमेंट थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ वीक में वही है जो कि ए की Production शेड्यूल था, that is twenty, ten and thirty five in week three, week four and week five respectively. अच्छा, इसके अंदर दूसरी डिटेल जो दी हुई है वो ये दी है कि जी लीड टाइम एक्स को प्रोड्यूस करने के लिए वन वीक का चाहिए, मीनिंग कि अगर आप सेकंड वीक के अंदर इसका ऑर्डर रिलीज़ करते हैं तो थर्ड वीक में ये आप रिसीव करेंगे।
लॉट साइज जो है दैट इज़ कितनी क्वांटिटी हर बार प्रोड्यूस करेंगे, तो lot size is lot for lot, that means कि जितनी की भी जितनी क्वांटिटी की रिक्वायरमेंट होगी उतनी ही आपने आ, उसका ऑर्डर रिलीज़ करना है। सेफ्टी स्टॉक इस केस के अंदर कोई नहीं है, ज़ीरो है, सेफ्टी स्टॉक मेंटेन नहीं कर रहे। बिगनिंग इन्वेंट्री वाज 15, तो उस बेसिस के ऊपर फर्स्ट वीक के अंदर हमारे पास 15 यूनिट्स रहेंगे क्योंकि कहीं कंज्यूम नहीं हो रहे। सेकंड वीक के अंदर भी कहीं कंज्यूम नहीं हो रहे। थर्ड वीक में हमने कंज्यूम करने हैं जिसमें हमारे पास 20 की रिक्वायरमेंट है, 15 मीट नहीं कर सकता। और एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि ये जो आपकी प्रोजेक्टेड अवेलेबल बैलेंस है, क्योंकि ये प्लानिंग स्टेज है तो ये नेगेटिव नहीं होना चाहिए। ये अगर सेफ्टी स्टॉक 10 यूनिट्स हैं तो फिर 10 यूनिट से कम नहीं हो सकता इसका कोई भी इस रो में वैल्यू। इस केस के अंदर 15 इन्वेंट्री में 20 की रिक्वायरमेंट है थर्ड वीक में, तो 5 शॉर्टफॉल हो रहे हैं। तो what we will do is we will place an order of 5 units in week 2 so that we get those 5 units in the beginning of week 3 और हमारे वो 20 यूनिट्स पूरे हो जाएंगे so that we could meet the demand of third week. तो ये हमने किया। फिर फोर्थ वीक के अंदर हमें 10 यूनिट्स की रिक्वायरमेंट है, तो हमने कहा कि थर्ड वीक में 10 रिलीज़ करें सो दैट हम मीट कर सकें डिमांड फोर्थ वीक में। यही फोर्थ वीक में हम 35 रिलीज़ करेंगे so that we could meet the demand of 35 units in week 5। Lead time 1 week का है, तो वो हमने उसको देखना है। इसके अंदर अब जेड असेंबली जो है उसका हमने रिकॉर्ड डेवलप करना है। जेड असेंबली जो है उसका रिकॉर्ड जो ग्रॉस रिक्वायरमेंट है वो डिराइव होगी from its parent which is X assembly, और एक्स असेंबली के अंदर बेसिकली जो उसकी ग्रो वो प्लान्ड ऑर्डर रिलीज है उधर से ड्राइव होगी, उधर से हम कैलकुलेशन करेंगे। सो, 5 यूनिट का ऑर्डर रिलीज हो रहा है इन वीक 2, तो हम कहते हैं कि ग्रॉस रिक्वायरमेंट जो है वो 5 यूनिट की जेड असेंबली की वीक 2 में है कि जी ये कंप्लीट होकर तैयार होनी चाहिए वीक 2 के अंदर, सो दैट एक्स असेंबली की रिक्वायरमेंट हम मीट कर सकें Production की। इसी तरह वीक 3 में क्योंकि हमने एक्स 10 प्रोड्यूस करने हैं तो उसकी जो ग्रॉस रिक्वायरमेंट है वीक 3 की वो भी 10 यूनिट की होगी, सो दैट अगेन कि ये Production शुरू हो सके एक्स असेंबली की।
फोर्थ वीक के अंदर 35 का Production शुरू होनी है एक्स की, so we should have Z assembly जो कि अवेलेबल हो फोर्थ वीक के अंदर as gross requirement. Now Z assembly का लीड टाइम वन वीक है। अगेन लॉट साइज जब भी प्रोड्यूस करेंगे ट्वेंटी यूनिट्स का हमने प्रोड्यूस करना है। सेफ्टी स्टॉक हमने ज़ीरो रखी हुई है। ये हमें डेटा से डिटेल मिल गई और ये भी इन्वेंट्री के डेटा से हमें मिल गया कि टेन यूनिट्स बिगनिंग इन्वेंट्री पड़ी हुई है जिसको हम यूटिलाइज कर सकते हैं। फर्स्ट वीक में हमारी रिक्वायरमेंट कोई नहीं है तो टेन के टेन ही रहेंगे फर्स्ट वीक के एंड में। सेकंड वीक में फाइव यूनिट्स की रिक्वायरमेंट थी जो कि ग्रॉस रिक्वायरमेंट, तो वो फाइव में से फाइव जो है इधर से हमने टेन में से यूज़ किए और बाकी हमारी इन्वेंट्री में पाँच रह गए। नेक्स्ट में हमें दस यूनिट्स की रिक्वायरमेंट है, हमारे पास पाँच पड़े हुए हैं। So what will we do, we will say कि जी अब ये ऑर्डर रिलीज़ करें, क्योंकि वन वीक का टाइम है लीड टाइम, तो हमने ट्वेंटी यूनिट्स की हमने लॉट साइज़ है वो रिलीज़ किया सेकंड वीक में, so that we receive in third week. Third week में रिसीव किया, ये ट्वेंटी प्लस फाइव ट्वेंटी फाइव हो गए, उसमें से टेन कंज्यूम हुए तो बाकी हमारे पास फिफ्टीन रह गए। नेक्स्ट थर्टी फाइव यूनिट्स हमें चाहिए, उसकी रिक्वायरमेंट है फिफ्टीन इन्वेंट्री में है, तो अगेन ट्वेंटी का हमने रिलीज़ किया ऑर्डर, टोटल थर्टी फाइव हुए, इन्वेंट्री हमारे पास ज़ीरो रह गई, and then that is what continues. So अब हमारे पास जेड असेंबली सेकंड वीक में और थर्ड वीक में इसकी Production शुरू होनी है ट्वेंटी ट्वेंटी यूनिट्स की। सो, इस बेसिस के ऊपर सी फोर के अंदर तो ये जो थी जेड असेंबली बीस चाहिए थे, ये लिंक हो रहा है विद जेड असेंबली के रिकॉर्ड के साथ, और बीस चाहिए थे थर्ड वीक में, तो ये सी फोर की रिक्वायरमेंट है क्योंकि वो Production होनी थी। थर्टी यूनिट शेड्यूल रिसीट्स थे, ये आपकी इन्वेंट्री में आ गए। फाइव प्लस थर्टी थर्टी फाइव, फर्स्ट वीक में कुछ भी नहीं चाहिए था तो थर्टी फाइव के थर्टी फाइव रहे। सेकंड वीक के अंदर बीस यूनिट्स की रिक्वायरमेंट है तो हमारे पास इन्वेंट्री में पंद्रह बच गए। थर्ड वीक में बीस की ज़रूरत है, हमारे पास बीस नहीं है पंद्रह है, तो हमारे लॉट साइज़ हमने ऑर्डर करना है थर्टी और टू वीक्स बिफोर हैंड करना है। सो व्हाट दैट मीन्स कि थर्ड वीक में हमें चाहिए तो फर्स्ट वीक में हमने रिलीज़ करना है थर्टी यूनिट्स। ये थर्टी यूनिट्स फिफ्टीन के साथ मिलकर थर्ड वीक में फोर्टी फाइव बन जाएंगे और उसमें से ट्वेंटी कंज्यूम होंगे तो ट्वेंटी फाइव।
एंडिंग इन्वेंट्री रह जाएगी जो कि कंटिन्यू करेगी। तो बेसिकली जो प्लान्ड ऑर्डर रिलीज इधर दिए हुए हैं ऑफ जी, इसका हमारे पास क्या आ रहा है कि ये जो इधर ये हैं ये एक्चुअली इनको ड्राइव कर रहे हैं, ये जो सी फोर का है। इसी तरह सी फाइव का जो ग्रॉस रिक्वायरमेंट है वो भी जी से ड्राइव हो रहे हैं और वो भी एक सी फाइव चाहिए हर जी के लिए। तो बेसिकली ये जो है ये भी इन दो को ड्राइव कर रहे हैं, तो ये ग्रॉस रिक्वायरमेंट सी फाइव की ये निकल रही है। तो this is basically the link between the parent record and the children record. Parent is Z, children are C four C five, और इनके दरमियान कैसे लिंक हो रहा है कि एक की प्लान्ड ऑर्डर रिलीज से दूसरे के आप ग्रॉस रिक्वायरमेंट किस तरह कैलकुलेट कर रहे हैं, किस तरह आप डिटरमिन कर रहे हैं।